और इस माटी से एकदम खास लगाव है। जिसको कह सकते हैं अगर आप पहले प्यार की बात करें तो मेरा पहला प्यार है jharkhand. jharkhand को जब समझने की बारी आई तो मुझे लगता है कि उनको ये जानना ज़रूरी है कि लोग क्या चाहते हैं, इससे ज़्यादा कैसे चाहते हैं। किसी के पास नहीं। जापान कहता है आज कि अगर jharkhand ऐसा राज्य हमारे पास होता तो हम इकोनॉमिकल बूस्टमेंट में या जो हमारा तरक्की का रेशियो है वो पचास गुना और ज़्यादा हो। अक्सर मैं महसूस करता हूँ कभी-कभी कि आ, हम ऐसे राजनेताओं के साथ रह रहे हैं जो jharkhand की माटी को समझते ही नहीं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं drishti now और आज हमारे साथ एक खास मेहमान हैं जो jharkhand के प्रशांत किशोर। जी हाँ, मैं जो कह रहा हूँ वो jharkhand के प्रशांत किशोर से आज आपसे मुलाकात करवाएंगे और हमारे बीच वो मौजूद हैं। और jharkhand के जो राजनीतिक हलचल जो है, jharkhand को बड़ी करीबी से देखा है और इन्हीं चंद सवालों के साथ आज जुड़े रहेंगे। सबसे पहले आपको drishti now channel में स्वागत है।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
कुंदन जी, आ, लोग आपको, मैं ये बुरा नहीं माने तो मैं ये एक बात कहूँ, लोग आपको jharkhand के प्रशांत किशोर कहते हैं।
आ, आ, पता नहीं लोग क्या कहते हैं, पर jharkhand में ज़्यादा काम तो नहीं किया है मैंने, ऑल ओवर इंडिया ज़्यादा काम किया है, पर jharkhand से लगाव घर है मेरा और इस माटी से एकदम खास लगाव है, जिसको कह सकते हैं अगर आप पहले प्यार की बात करें तो मेरा पहला प्यार है jharkhand. और jharkhand की राजनीति को जितना मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ उसके हिसाब से jharkhand आज चौबीस साल का हो गया है या नवंबर में चौबीस साल का हो जाएगा, पर लोकसभा इलेक्शंस के तौर पे तो चौबीस साल का है। चौबीस साल का jharkhand और भी जो राज्य हैं जो चौबीस साल के हैं उसके मुकाबले बहुत पिछड़ा हुआ है। पिछड़ा हुआ क्यों है कि jharkhand की जो ज़रूरत है वो पूरी नहीं हो पा रही है। यहाँ जिस तरह का विभिन्न भाषा, विभिन्न कल्चर, विभिन्न ट्राइब, विभिन्न सेक्शन है, उसको यहाँ का राजनीतिक माहौल उस नीड को पूरा नहीं कर पा रहा। आप ये समझने की कोशिश कीजिए, जब हम किसी रोज़गार की बात करते हैं, जब हम किसी अपॉर्चुनिटी की बात करते हैं, जब हम किसी स्टूडेंट्स को या ट्राइबल कम्युनिटी को या हर कम्युनिटी को लेके चलने की बात करते हैं, समझना पड़ेगा कि उनकी ज़रूरत क्या है। जब नियोजन नीति की बात की जाएगी तो हम कितनी नौकरियां दे सकते हैं, बजट हमें अलाउ करता है कि नहीं करता है। जब हम ट्राइबल्स की बात करते हैं तो क्या उनके ऑक्यूपेशन को हम मेन स्ट्रीम में ला सकते हैं, नहीं ला सकते हैं, वो बहुत ज़रूरी अलाउ करता है। इतना बड़ा इंडस्ट्रियल हब है, क्या हम इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बना के लाखों नौकरियां दे सकते हैं, नहीं सक-, दे सकते हैं, ये मैटर करता है। पर इन नीड्स के बारे में मैंने तो मैं नहीं सुना आज तक कि jharkhand की राजनीतिक स्ट्रक्चर पे किसी भी पॉलिटिशियन ने बात करा हो। jharkhand को जब समझने की बारी आई तो मुझे लगता है कि उनको ये जानना ज़रूरी है कि लोग क्या चाहते हैं, इससे ज़्यादा कैसे चाहते हैं।
और jharkhand के पास जो है वो शायद पूरे देश में किसी के पास नहीं। जापान कहता है आज कि अगर jharkhand ऐसा राज्य हमारे पास होता तो हम इकोनॉमिकल बूस्टमेंट में या जो हमारा तरक्की का रेशियो है वो पचास गुना और ज़्यादा हो।
आप चुनाव के बड़े राजनीतिक हैं, jharkhand को बड़ी करीबी से आपने देखा है, तो क्या jharkhand में आज चीज़ों को जो परखा है आपने, क्या परखा है, क्या देखा है, क्या संभावनाएं यहाँ दिखती है?
देखिए, पहले संभावनाओं की बात करें, jharkhand को ना ये देख, देखना पड़ेगा कि जो jharkhand की माटी को बहुत बेहतर ढंग से समझता है क्या वैसे राजनेता यहाँ है। अक्सर मैं महसूस करता हूँ कभी-कभी कि आ, हम ऐसे राजनेताओं के साथ रह रहे हैं जो jharkhand की माटी को समझते ही नहीं। ठीक है, अब राजनीतिक टिकट का बंटवारा या राजनीतिक सेक्शन में जब हलचल की बात की जाती है तो इलेक्शन जीतना और इलेक्शन जीतने के बाद एक लीडर बनना, दोनों में अंतर है। आज jharkhand राजनीति में विधायक बन गए, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन गए, उस सेक्शंस के बाद आपकी क्या उपलब्धियां रही, उन उपलब्धियों में सिर्फ इतना गिना सकते हैं कि ये बजट एलोकेट हुआ था और इस बजट के साथ मैंने यह क्या काम किया था। लेकिन आपकी प्रायोरिटी में आपने नया क्या दिया? बिजली, सड़क, पानी, इन्हीं चीज़ों को लेकर अगर हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आज जूझ रहे हैं तो आपने कुछ नया नहीं किया। आज jharkhand के पास जो मिनरल्स हैं उनके साथ आपने क्या एक्सपेरिमेंट करा? jharkhand के पास जो अपॉर्चुनिटी है, जो ब्रेन्स हैं, जो लोग हैं, उनको कहाँ आपने स्पेस दिया? ठीक है, हम एक सेम पॉलिटिकल स्पेस में चल रहे हैं। आप बताइए कि participation of youth in politics कितना परसेंट है jharkhand का? ग्यारह परसेंट। आप बताइए कि जिस देश में मोर देन सिक्सटी परसेंट आपके बेसिकली युवा हैं, उस सेक्शन में आप ग्यारह परसेंट पॉलिटिकल एफर्मेशन में यहाँ बैठे हुए हैं कि jharkhand सिर्फ ग्यारह परसेंट दे रहा है। क्या कारण है? पॉलिटिकल पार्टियां इस पर क्यों नहीं देख रही हैं? न्यू ब्रेन्स को क्यों ऑक्यूपेंसी नहीं मिल रही है? ये समझने की कोशिश क्यों नहीं की जा रही है कि रिक्वायरमेंट क्या है, ठीक है, या उस रिक्वायरमेंट को कैसे पूरा किया जा सकता है। मुझे लगता है कि इस पर गहरी चिंतन होनी चाहिए। आज हम देखते हैं एक ही बात होता है, ये उसको ब्लेम कर रहे हैं, वो उसको ब्लेम कर रहे हैं, पर what is the position क्या होगी अगले पाँच सालों में, हम अपने आप को कहाँ देखते हैं? आप मैं कहता हूँ jharkhand जिन राज्यों के साथ अलग हुआ उनसे अगर हम कंपेयर करें तो आज के डेट में ना अलग राज्य बेसिकली वेस्ट मैनेजमेंट में एक बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं। हम वेस्ट मैनेजमेंट में तो कोई काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, सीवेज ट्रीटमेंट में कोई काम नहीं कर रहे हैं। हमारे साथ ही वो राज्य अलग हुए थे, हमारे पास क्या ऑक्यूपेंसी की कमी रह गई? ठीक है, लीडरशिप विजन की कमी है। You need to have a vision. अगर आपके पास वो विजन नहीं है और आप नए ऑक्यूपेंसी में नए ब्रेन्स को जगह नहीं देंगे तो मुझे नहीं लगता है कि आप सेम ब्रेन्स के साथ नए सेम विजन ही चलेगा आपका। You need the space, आपको देना पड़ेगा, एक हंट करना पड़ेगा पॉलिटिकल सिनेरियोज को, और खासकर jharkhand के लोगों को वो स्पेस देना पड़ेगा जो jharkhand की माटी को समझते हैं, उसकी खुशबू को जानते हैं, उन लोगों को राजनीतिक स्ट्रक्चर में आपको देना पड़ेगा। मैंने jharkhand में अक्सर महसूस किया है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, आप पैरासूट लॉन्चिंग करते हैं, ठीक है, टिकट जीत गए, चुनाव जीत गए, माटी के बारे में क्या जानते हैं, उस ट्राइब के बारे में क्या जानते हैं? वो ट्राइब की आप समझिए, हम jharkhand की राजनीति में बैठा हूँ, मैं जिस कम्युनिटी से बिलोंग करता हूँ, मैं ये नहीं मानता हूँ कि मैं किसी कम्युनिटी से बिलोंग करता हूँ। अगर इस कम्युनिटी में जिस कम्युनिटी से बिलोंग करता हूँ उस कम्युनिटी के साथ देखा जाए तो दूसरे राज्यों का प्रैक्टिस अलग होगा, पर मैं यहाँ पे सरहुल मनाता हूँ तो मेरा प्रैक्टिस ट्राइब है।
तो जिस कम्युनिटी की आपने बात कही है कि जिस कम्युनिटी से, उसी कम्युनिटी से भी तो लोग आ रहे हैं, जनप्रतिनिधि बन के, सांसद बन के आ रहे हैं, एमपी एमएलए बन के आ रहे हैं, तो वो चीज़ें
कौन है आपके, हमारे कौन से मेरे कम्युनिटी, कौन से ऐसा नेता है यहाँ पे जो कि jharkhand बेस हैं और jharkhand ट्राइब्स को फॉलो करते हैं? मैंने तो बचपन से सरहुल मनाया, मैंने बचपन से कर्मा मनाया है। आप मुझे बताइए ना कि एक नेता है जो कि मेरे कम्युनिटी से बिलोंग करता है, मैं इस जाति की बात नहीं कर रहा हूँ, आपके सवाल का जवाब दे रहा हूँ, कौन है जो इसने मनाया? मैं जब बचपन में पैदा हुआ तो मैंने ये बनाया है, तो मेरा ट्राइब ट्राइबल है, मेरा जो कम्युनिटी वो ट्राइब है, ठीक है, क्योंकि मैं वही खा रहा हूँ जो वो खा रहे हैं, मैं वैसे ही श्वास ले रहा हूँ जो वैसे वो रह रहे हैं, ठीक है। पर आप सडनली जब आएंगे और बदल देंगे चीज़ों को तो आप jharkhand का बेहतरी नहीं कर सकते, भूल जाइए फिर उन चीज़ों को। इस मिट्टी का खुशबू में जो जिंदा रहेगा वही बेहतर jharkhand बना सकता
जैसे आपने बताया कि यहाँ के जो जिस कम्युनिटी से लोग जो आ रहे हैं वो उस कम्युनिटी से रहते हुए भी जो jharkhand को नई चीज़ों को देख नहीं पा रहे हैं, उस नज़रिए से नहीं देख पा रहे हैं, युवा क्या सोच रहा है इसके, इसके लेकर के आपका क्या राय है?
है। देखिए, युवा, अब मैं बताता हूँ, मैं, मैं थोड़ा सा पीछे चला जाता हूँ। आज युवा मोर्चा देख रहे होंगे, विद्यार्थी परिषद देख रहे होंगे, सबके पार्टियों के विद्यार्थी परिषद युवा मोर्चा है। एक 45 साल का आदमी सडनली आपको कभी-कभी दिखेगा कि युवा मोर्चा का अध्यक्ष बने बैठा है, तो कहाँ से युवा है वो? कौन से एंगल से आप ये सोच रहे हैं कि उस युवा से हम कुछ उम्मीद कर सकते हैं? आपने स्पेस ही बंद कर दिया है, ठीक है। आप जब कह रहे हैं आपके संविधान कहता है कि 18 से 35 साल की उम्र के लोग युवा हैं, तो आप स्पेस क्यों नहीं दे रहे हैं? आपको क्या लगता है कि वो स्पेस की कमी, क्या उस युवा में क्या चीज़ कमी है? आप, आप चाहे हार्वर्ड की डिग्री लेकर आप विदेश से पढ़कर आए, चाहे आप यहाँ पढ़े, एजुकेशन जो सिस्टम है, जो सिनेरियो है, वो लगभग सेम है। मैं इंटरनेशनल फोरम में भी काम करता हूँ, लगभग सेम है, पर आप स्पेस नहीं दे रहे। और यहाँ का युवा यही सोचता है कि भैया स्पेस कब मिलेगा, हमारे यहाँ जो जो मिनरल्स हैं उसकी ऑक्यूपेंसी में क्या काम हो रहा है, हमारे यहाँ जो ट्राइब्स हैं उसके ऑक्यूपेंसी में क्या काम हो रहा है। मैं जैसा jharkhand सोचता हूँ तो उसके बारे में हमारे लोग सोच रहे हैं कि नहीं सोच रहे हैं, युवा ये सोचता है। पर युवा को सोचने से कुछ नहीं होगा ना, आपको स्पेस देना, प्लेटफॉर्म की बिना। आज विराट कोहली इतना बड़ा बैट्समैन है, अगर उसको इंडिया टीम में मौका नहीं मिलता तो विराट कोहली नहीं होता। बिना प्लेटफॉर्म के, बिना मौका के, आप हमको बताइए ना, मैंने कहा 11% का आपका वो है, आप परसेंटेज नहीं बढ़ाएंगे तो आप कैसे सोचेंगे युवा क्या सोचेगा?
वो तो सोच रहा है, वो तो गहन चिंतन में है, वो तो बात भी कर रहा है, पर आप सुन नहीं रहे।
हिस्सेदारी मिल रही है उसको?
<laughs> तो 11 परसेंट में कैसे हिस्सेदारी मिलेगी? अब देखिए, हिस्सेदारी की बात क्या है, जब आप 60 परसेंट की बात करते हैं ना, तो बेसिकली आपको पॉलिटिकल आइडियोलॉजी की जब बात की जाए तो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी पार्टी की नहीं होती है, व्यक्ति की होती है। आप जब भी कोई पार्टी का सेक्शन देखेंगे, जो व्यक्ति आएगा उसकी आइडियोलॉजी पिछले प्रधानमंत्री के सेक्शन से डिफरेंट होगा। तो जब आप आइडियोलॉजी की बात करें तो जब आपके डिफरेंट आइडियोलॉजी के पॉलिटिशियंस यूथ के तौर पे प्रेजेंट हैं, तो क्या हम डिफरेंट आइडियोलॉजी के सेक्शंस को स्पेस दे रहे हैं? तो कहाँ से हिस्सेदारी मिलेगी? जब मैंने आपको एग्जांपल दे दिया, अठारह से पैंतीस का युवा का सेक्शन है, पैंतालीस साल का आदमी बैठा हुआ युवा मोर्चा का अध्यक्ष बन के, ठीक है, क्यों बन के बैठा हुआ है भाई? एक चालीस साल के आदमी को क्यों स्पेस दिया हुआ है आपने युवा मोर्चा में कोई सेक्शंस करके, या छात्र संघ में वो स्पेस दिया हुआ है? क्या जरूरत पड़ गई आपको? आप कह रहे हैं एक तरफ मैंने युवा मोर्चा खोला है, फिर आप एक्सपीरियंस भी मिला रहे हैं। मैं कहता हूँ एक्सपीरियंस बहुत जरूरी है, होना चाहिए, पर दोनों को कैसे मिक्स करेंगे? तो स्पेस देने के लिए दोनों को अलग अलग लेके चलना पड़ेगा, एक्सपीरियंस के प्लेस में एक्सपीरियंस, युवा के प्लेस में युवा। एंड जहां तक पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन की बात करें, not a single party has offered, एक सिंगल पार्टी ने ऑफर नहीं किया है jharkhand में कि हम प्लेटफॉर्म देने को तैयार हैं jharkhand के युवाओं को, बल्कि उन्होंने ये प्लेटफॉर्म दिया है कि jharkhand की माटी को नहीं समझेगा उसको ले आओ। आपने बता दो, आप, आप तो पत्रकार हैं, आप तो सालों से जूझ रहे हैं, बीस सालों से यहाँ पे, आप मुझे बता दीजिए किसी पॉलिटिकल पार्टी ने स्पेस दिया हो।
लक भी हैं, कांग्रेस से लेकर के BJP, कई बड़ी पार्टियां का आपने कैंपेनिंग भी किया है, तो क्या देखा jharkhand में उससे अलग जिन राज्यों से आपने कैंप किया है, कैसे तुलना करते हैं?
मैं मानता हूँ ना, jharkhand से बाकी राज्य, बहुत सारे राज्य बहुत आगे हैं, बहुत आगे हैं। आपको ये सोचना पड़ेगा, मतलब हम जिस रफ्तार से चल रहे हैं jharkhand अलग होने के बावजूद भी, बहुत, मतलब मैं उसको रफ्तार नहीं मानता हूँ। मतलब आज ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हम बात करते हैं बुलेट ट्रेन की, ठीक है, और आप स्पीड से चल रहे हैं बैलगाड़ी की, ठीक है। मैं jharkhand को बहुत पीछे मानता हूँ। आप सोचिए कि जब jharkhand इतना बड़ा इंडस्ट्रियल हब बना, टाटा जैसा सेक्शन यहाँ पे है, जिंदल जैसा सेक्शन यहाँ पे है, और बड़े-बड़े सेक्शन से मैं काउंट करूँ इन हैंड तो मतलब कंपनीज सैकड़ों की संख्या में है। उन कंपनीज का फाइनेंशियल रोटेशन इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में jharkhand में क्यों नहीं हो रहा है? क्यों नहीं हो रहा है? क्या दिक्कत है? आप एक लेबर लॉ लगा के एक इनिशिएशन बना दीजिए, भैया कितना पैसा हम देंगे, ये स्किल अप्रीहेंशन होगा, हम ये स्किल देने को तैयार हैं। अगर आप वो स्किल डेवलपमेंट नेशनल कॉरिडोर से यहाँ के लोगों को देंगे तो रोजगार मिलेगा। या फिर हमको दोनों पैटर्न को समझना पड़ेगा। आप किसी कंपनी को सिर्फ ये नहीं कह सकते कि आप जो अनस्किल्ड लेबर है उसको रख लो, तो बेचारा वो बिजनेस करने आया है। आप वो बिजनेस स्पेस जब jharkhand में दे रहे हैं तो यहाँ की जो भी गवर्नमेंट होगी उनको ये सोचना चाहिए कि हम अपने लोगों को स्किल अप करके कैसे उन फैक्ट्रीज के साथ कनेक्ट करें या कैसे नेशनल कॉरिडोर बनाएं ताकि रोटेशन ऑफ मनी jharkhand में रहे। रोटेशन की बात करें, लाखों करोड़ का सेक्शन है, आप उसमें से मैं हजारों करोड़ रुपया भी रोटेशन में ले आते हैं तो इकोनॉमी बढ़ जाएगी jharkhand की।
पर अब उसके बारे में बात कौन करे? हम तो अभी तक ये बात कर रहे हैं खनन, हम अभी तक ये बात कर रहे हैं कि ट्राइब्स को कुछ नहीं मिल रहा है। आपने देने की कोशिश की? आपने देने की कोशिश की? आपने आपने जो योजनाएं अकाउंटेबिलिटी में बनाई गई हैं वो सारी योजनाएं पुरानी है ना। आप मुझे बता दो इनिशिएशन ऑफ नई योजनाओं में क्या नया आया है नाम बदलने के अलावा, दोनों पार्टीज में से जिसने जिसने भी यहाँ सरकार बनाई, क्या नया आया? नया नहीं आया मेरे हिसाब से तो नया नहीं आया है। बहुत कुछ नया आ सकता है पर नहीं आया है। आप एक समझिए कि एक पैटर्न को हम जब योजना देने की बात कर रहे हैं, आप शिक्षा की बात कर लेते हैं, आप भोजन की बात कर लेते हैं, आप सड़क की बात कर लीजिए, आप बिजली की बात कर लीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर लीजिए, आप सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट की बात कर लीजिए, वेस्ट मैनेजमेंट की बात कर लीजिए। जब आपके लाइवलीहुड में आप कुछ सब कुछ सॉल्व नहीं कर पाए jharkhand में, ठीक है, अदर स्टेट्स में लाइवलीहुड में बहुत सारे स्टेट ने जूझना बंद कर दिया है, हम अभी लाइवलीहुड में जूझ रहे हैं, तो तरक्की की बात कहाँ करेंगे, कैसे करेंगे? आपका RANCHI में अगर ठीक से बारिश हो जाए ना तो फिर गाड़ी नहीं चला पाएंगे आप। कहाँ है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट RANCHI का? आपका तो स्टेट है। कौन कौन प्लान करेगा कि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट बनाना जरूरी था RANCHI के लिए? उससे भी रोजगार क्रिएट होगा। बहुत सारा वेस्ट मैनेजमेंट बनाते रोजगार क्रिएट होता। उत्तराखंड जैसा स्टेट हमारे हमसे तो साथ साथ ही अलग हुआ है, उसका इंफ्रा तो बहुत उल्टा है, पहाड़ है, गाड़ियां मुश्किल है चलनी वहां पे, लोगों को बहुत पैदल चलना पड़ता है। इतने डिफिकल्ट इन्वायरमेंट में भी उन्होंने वेस्ट मैनेजमेंट प्लान बनाया, तो फिर jharkhand में क्यों नहीं बन सकता है? यहाँ की लीडरशिप की कमी है।
को जो आपने कहा कि वाटर वेस्टिंग वगैरह के ताकि प्लान, विजन, रोजगार, शिक्षा को लेकर के सरकार के पास कोई भी योजनाएं नहीं है, इसका रीजन क्या है, क्या कारण है? या सिस्टम कार्य नहीं कर रही है, या फिर राजनीतिक के जो पॉलिटिकल जो लोग हैं, जो सरकारें हैं, वो नहीं कर पा रही है, या क्या किनको दोषी मान रहे हैं?
देखिए, पहले तो पहली बात है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सरकार काम नहीं कर रही है। जो योजना सरकार के साथ है वो अभी हम लाइवलीहुड के लिए जूझ रहे हैं। योजनाएं हैं, ऐसी बात नहीं योजनाएं नहीं, कोई सरकार रहती तो ऐसा थोड़ी कुछ नहीं काम करती है। भैया हम उससे <laughs> जुड़े हुए हैं, काम होता है, बहुत स्ट्रक्चरल वे में काम होता है। लेकिन जब आप एक पॉलिटिकल अफर्मेशन की बात करते हैं कि भाई किसने एक बेहतर आइडिया, बेहतर पॉलिसी लाकर कुछ प्रॉब्लम्स को जो रेगुलर तौर पे उसको सॉल्व कर रहे हैं, अब उसका कारण आप चाहे पॉलिटिकल अस्थिरता ले लीजिए jharkhand में या पार्टिसिपेशन ले लीजिए, मैं तो पार्टिसिपेशन मानता हूँ, ठीक है। पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन jharkhand में बहुत स्लो है, ठीक है। आज आप कैपेबिलिटी की बात करेंगे, आप कैपेबिलिटी में आपने किसी ने स्पेस देने की बात करी तो कैपेबिलिटी तो इतना सारा है कि हम रिप्लेस कर सकते हैं बहुत सारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं इंडिया इंडिया बेस में जो चीज़ें कर रहे हैं, हम उनको रिप्लेस कर सकते हैं। पर यहाँ पे उसका स्पेस नहीं। jharkhand में हमको लगता है युवाओं को पॉलिटिकल स्पेस बहुत कम मिला है।
बहुत कम मिला है। छात्र राजनीति का स्ट्रक्चर बहुत कमजोर है। चुनाव लड़ने से कॉलेज वाले डराते हैं, डरते हैं कि चुनाव नहीं लड़ेंगे, क्या नहीं लड़ेंगे चुनाव। आप एक लोकतंत्र में बैठे हैं, भारत एक लौता देश है जो रिपब्लिक है और लोकतंत्र है। लोगों को अगर पूछेंगे कि रिपब्लिक और डेमोक्रेसी में क्या अंतर है, बता नहीं पाएंगे। ठीक है, क्यों भारत है ऐसा डेमोक्रेसी? तो उन सेक्टर्स में जब दोनों, भारत जब इकलौता देश बना डेमोक्रेसी और रिपब्लिक में, क्यों बना? कि पार्टिसिपेशन सिर्फ भीड़ की नहीं होगी, कोई आदमी जो अपनी आवाज उठाएगा उसकी भी होगी। तो उस, वो आवाज कहाँ है? उसका पट, वो आवाज नहीं। आप, आप मुझे बताइए ना, आप पॉलिटिकल चेंज लीडरशिप में कितना बड़ा, कितना परसेंट का चेंज देखते हैं? मैं तो डेटा दे सकता हूं आपको, मैं jharkhand के इक्यासी विधानसभाओं, चौदह लोकसभा सेक्शंस के रोटेशन का डेटा दे सकता हूं आपको। अगर इनिशिएशन और प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं उसके जगह नए विजन लीडरशिप को मौका मिल रहा है?
इस आवाज़ की अपनी बात कही, क्या इस लोकसभा चुनाव में जो होने वाले हैं ये किसकी आवाज़ होगी? अब कौन नेतृत्व देखेगा इसको?
देखिए, इसमें कोई डाउट नहीं है कि एनडीए की सरकार बन रही है, ठीक है, आंकड़ों से।
आप इसको किस तरीके से ये बात आप तय कर रहे हैं।
हाँ, मैं कंफर्मेशन दे रहा हूँ। आज तक चुनाव के जितने पिछले पाँच छः सालों में जो आंकड़े मैंने दिए हैं वो आंकड़े सही सटीक साबित हुए हैं। और मैं क्लियर कह रहा हूँ कि भैया सरकार बन रही है इनकी एनडीए की, और अच्छे तरीके से बन रही है सरकार। देखिए, अब, अब इंडिया में ना फुल टाइम पॉलिटिक्स हो गया है। अगर आप पार्ट टाइम पॉलिटिक्स अपोजिशन करेगी तो दिक्कत होगा। अगर अपोजिशन भी फुल टाइम पॉलिटिक्स करेगी, कैडर पे काम करेगी, डेटा पे काम करेगी, तो क्लियर है कि अपोजिशन का भी डेमोक्रेसी उतना ही मजबूत तरह तरीके से होगा। आप लोग कहते हैं, लोग कहते हैं राम मंदिर के बारे में, मैं नहीं मानता हूं कि राम मंदिर से बहुत बड़ा वोट बैंक BJP को मिलने वाला है या एनडीए को मिलने वाला है। इसे सर्टेन परसेंट क्यों? तब जब भारत को देखते हैं तो भारत में वो लोग भी हिंदू हैं जो भगवान को नहीं मानते हैं, वो लोग भी हिंदू हैं जो बाबाओं को मानते हैं, वो लोग भी हिंदू हैं जो पत्ता ये प्रकृति की पूजा करते हैं, वो लोग भी हिंदू हैं जो लोग बेसिकली कभी मंदिर नहीं जाते हैं, घरों में कुछ मंत्रोच्चार से काम चला लेते हैं, और एक सर्टेन परसेंट परसेंटेज के सेक्शन में वो चल रहा है। और आप सिर्फ यही कह रहे हैं तो मैं नहीं मानता उन चीजों को। आप डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर को समझिए भारत। अब इस देश में इंफॉर्मेशन का जो फ्लो है, आप समझिए भारत वो देश बन गया जहां यूपीआई सबसे पहले आया। ठीक है, हम जब एक बार कंप्यूटर आ गया था इंडिया में तो बहुत हल्ला हो रहा था, डेढ़ सौ साल से कंप्यूटर पूरे वर्ल्ड में चल रहा था। 1916 में आपके कोलकाता इंस्टीट्यूशन में बड़े बड़े सेक्शंस में लोग कंप्यूटर कर रहे थे। आप आज भारत उस सेक्शन में इंफॉर्मेशन इतना तेज है, मैं जब इंटरनेशनल जाता हूँ मेरे जो क्लाइंट्स हैं उनसे मिलने, वहाँ मैं यूपीआई यूज़ नहीं कर पाता हूँ, वहाँ यूपीआई नहीं है। तो आप समझिए भारत उस इंफॉर्मेशन मॉडल में आ गया है और हर व्यक्ति उस इंफॉर्मेशन मॉडल में आ गया है कि ऐसे इंफॉर्मेशन मिल रहा है।
तो अब उस मॉडल पे आपको फुल टाइम पॉलिटिक्स करना पड़ेगा। अब जनता आपके पास आने से रही, आपको जनता के पास जाना पड़ेगा। उनके पास इतना <laughs> इंफॉर्मेशन है, इतना डेटा है कि वो जानते हैं कि मुझे किन के साथ जाना है, किन के साथ नहीं जाना है।
इससे बदलाव आएगा,
पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन जरूर बढ़ेगा। बदलाव की तो आप समझिए कि इन्फॉर्मेशन जितना फास्ट रहेगा, दोनों चीजें होती है, नेगेटिव भी होता है, पॉजिटिव भी होता है, लेकिन एक बेनिफिट ऑफ डाउट क्या होता है, देखिए मैं एक एक चीज बताना चाहता हूँ। भारत देश के जैसे नेता ना पूरे विश्व में नहीं है। कारण क्या है कि भारत ही एकलौता देश है जहां पे ना नेता एग्जीक्यूटिव बॉडी का काम कर रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी का काम कर रहे हैं, चिट्ठी लिखते हैं, नाली की योजनाएं, तो उसको ये नहीं मिला, उसको ये नहीं मिला। आप इंडिया के बाहर जी यूरोपियन कंट्रीज में ये नहीं है, चार बजे के बाद आपको नेता नहीं मिलेगा, सुबह दस बजे से पहले फोन नहीं उठा, क्योंकि उसका काम नहीं है एग्जीक्यूटिव बॉडी का। उसका काम है सदन में जाके अपना रूल बनाया, आवाज उठाया, एग्जीक्यूटिव बॉडी वो काम करेगी और मेरा काम है जो मैंने कर लिया, ठीक है। पर भारत एक लौता देश है जहां पर नेता एग्जीक्यूटिव बॉडी का काम कर रहे हैं। यहाँ के तो लोगों को खुश होना चाहिए कि कम से कम आप नेता के पास जाते हैं आपका काम हो जाता है, लेकिन ब्यूरोक्रेसी के पास जाते हैं काम नहीं होता आपका। आप आज के डेट में एक पॉलिटिशियन से मिलना आसान है, रादर देन एक कलेक्टर से मिलना मुश्किल है, ठीक है। तो आप इस बात को भी समझिए कि मैं पॉलिटिकल अफर्मेशन को गलत नहीं ठहरा रहा हूं, पर आपको ये समझना पड़ेगा it's a game of whole system. Participation यहां से स्टार्ट होकर यहां तक है। कुछ लोग सुनने के बाद ये भी कह सकते हैं कि पार्टिसिपेशन सिर्फ पॉलिटिशियंस का नहीं है, बिल्कुल गलत। पॉलिटिशियंस जितना कोशिश पुश दे रहे हैं उतना पुश बाकी बॉडीज देगी भारत को, और ये हम सबकी जिम्मेदारी, मेरी है, आपकी है, हर एक व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि उसको पूरा किया जाए। इसकी जिम्मेदारी सिर्फ नहीं है कि हम मुंह उठा के बोल देते हैं कि नेता ने ये किया वो किया। आप कहिए ना किसी ब्यूरोक्रेट के बारे में कि अगर उसने करप्शन भी करा है तो आप कह दीजिए उसके बारे में, हो सकता है कि आप परसों जेल में हो, ठीक है। तो बेसिकली बहुत सारे स्ट्रक्चर्स हैं, समझना पड़ेगा कि क्या हो रहा है, कैसे ठीक किया जा सकता है। एंड jharkhand में अभी रिसेंटली एक घटना घटी, मुझे लगता है कि एक बायस्ड एजुकेशन हो रहा है। सरकारों के एजुकेशन मॉडल पे भी काम करना चाहिए। हमें राइट टू एजुकेशन जब मिला है तो हम एजुकेशन मॉडल में क्या काम कर रहे हैं? हम, हम यही कह रहे हैं कि प्राइवेट स्कूल, सरकारी school, English medium, Hindi medium, पर उसके अलावा क्या कि भाई नौकरी नहीं है, स्किल क्या मिलेगा, फिनेंशियल स्ट्रक्चर क्या होगा, मेरी पर्सनल ग्रोथ क्या होगी, मेरा माइंडसेट ग्रोथ कैसा होगा, इस पे हम काम करने की बात नहीं कर रहे हैं। पर अदर स्टेट्स के स्कूल्स में सरकारों ने एक दो स्टेट्स में ऐसा इंप्लीमेंट करा है और बहुत मुश्किल नहीं है इसको इम्प्लीमेंट करना। हम पहले हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में लड़ाई कर रहे हैं अभी कि अब इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम, ठीक है। आप खोरठा में पढ़िए, आप नागपुरी में पढ़िए, आप किसी भी भाषा में पढ़िए, पर जो एजुकेशन का मॉडल है उसको थोड़ा ठीक तो करना पड़ेगा।
jharkhand को क्या देने जा रहे हैं, क्या सोच के साथ 2024 का चुनाव है, कई नेताएं, नेता जो है वो अब चुनाव के मैदान में होंगे, उनके लिए संदेश क्या है? अब क्या jharkhand को किस तरीके क्या देंगे अब?
देखिए, बेसिकली मैंने पॉलिटिकल पाठशाला के बारे में बताया कि पॉलिटिकल पाठशाला में युवाओं को मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि हम पॉलिटिकल बैकग्राउंड बैकड्रॉप में भी काम के अच्छा काम कर सकते हैं और एक पॉलिटिकल ग्रोथ ले सकते हैं और आने वाले टाइम में आपका पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन बढ़ेगा। और पैरेलली मैं यहाँ के पॉलिटिशियन से मिलने की कोशिश कर रहा हूँ सबसे कि हम एक अच्छा आ, कुछ विज़न एक्सचेंज करके कुछ अच्छा करें jharkhand के लिए। तो क्योंकि बेसिकली जब माटी की बात आती है, माँ की बात आती है, तो उसमें इमोशनल ही सबसे बड़ा रोल अदा करता है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं सभी लोगों से मिलकर और जो भी राजनेता हैं यहाँ पे jharkhand में, उनसे मिलकर एक अच्छे समीकरण, क्योंकि लगभग पूरे इंडिया में लगभग काम करने के बाद अब jharkhand की माटी के लिए कुछ करना चाहता हूँ।
पॉलिटिशियन आपसे कैसे जुड़े?
देखिए, वो, वो ये जुड़ने वाली बात नहीं है। पॉइंट क्या है कि अब क्या हम दोनों तरीके से काम करते हैं। एक तो जब हम बात काम करते हैं तो हम एक कॉर्पोरेट मॉडल पे कह सकते हैं या फिर एज अ कंसल्टेंट उनके उनके लिए हम कुछ कर सकते हैं, या बेसिकली हम एक विज़न देते हैं कि हम कैसे कम्युनिकेशन ब्रिज पब्लिक के बीच में और आपके बीच में एक ब्रिज को बनाएँ और उसको सॉल्व करें और पॉलिसी अप्रीहेंशन जो भी उन तक पहुंचना चाहिए, लाइवलीहुड उनका ठीक होना चाहिए, उसको ठीक करें। इनफैक्ट हम क्या है कि मेरी एक कंपनी है, उसका नाम है पॉलिटिकल वेंस। तो बेसिकली हम आ, मिलते हैं और एक विज़न एक्सचेंज करते हैं। अगर अच्छा विज़न हमारा मैच होता है, हम एक काम करते हैं साथ में कि आ, हम एक पब्लिक से एक अच्छा कम्युनिकेशन बिल्डअप करके कैसे एक बेहतर पॉलिटिकल सिनेरियो क्रिएट कर सकते हैं, चाहे जो भी मॉडल हो, कैंपेन मॉडल हो, सोशल मीडिया के सेक्शंस हो, क्योंकि basically it's a game of communication, ठीक है, या स्ट्रेटेजिकल गेम हो या कोई पॉलिसी ऐसी हो जो लोगों तक पहुंचानी हो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं। जब jharkhand के हम बहुत सुहृद इलाके में जाएंगे तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि सॉल्व करने के नोट पे बहुत ज़रूरत है। मतलब मैं तो यहाँ तक जानता हूँ कुछ इलाकों को जहाँ पे मतलब भोजन की बहुत बड़ी समस्या है, बहुत इलाके में जानता हूँ जहाँ सैनिटरी पैड्स की बहुत बड़ी वो है, पर मैं उनसे मिलकर चाहता हूँ कि एक अच्छा पॉलिटिकल सिनेरियो jharkhand में क्रिएट किया जाए।
आपने देखा कि कुंदन कुमार जी जो jharkhand के चुनाव राजनीतिक रणनीतिकार हैं और यानी आप उस छोटे से भाव से ये भी कह सकते हैं उनको प्रेम से, यानी jharkhand के प्रेम प्रशांत किशोर जो बड़े एक चुनाव राजनीतिक आदमी हैं और jharkhand को बड़ी खूबी से तरीके से देखा है। उन्होंने जो भी बात कही कि jharkhand में जो भी चीज़ें पॉलिसी बनी है, चाहे रोजगार या शिक्षा को लेकर के, कोई भी अभी तक jharkhand बाईस साल से अधिक हो चुका है, लेकिन कोई भी योजनाएं जो हैं अभी तक पटरी पर नहीं ले। ऐसे ही खास मेहमानों के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।